अगर आपको मेरी रेसिपिस पसंद आए तो चैनल को सब्स्राइब कीजिए और साथ में इस बेल आइकॉन को दबाईए इससे मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाएगा अभी इसको में छाली में फैला दिया है तो इसमें जो एकसेस वाटर है वो निकल जाएगा 30 मिनिट्स बाद मैं इसका प्रोसेस स्टाट करोगी मैंनी गैस पर चुलाएग छ़एगा इसमें में दे रही हूं 15 तखीव गी को हम मेल्च होने के लिए वेट करेंगे खीव मेल्च होने केबाद मैं 2 तखीव बाला मुन था-प्रोसे अर। 2 मिनित प्राइ करने के बाद, मैस को निखाल की उसके बाद मैस में निखाला है डिला, जीला, 1 बास, रेधा का-डेंसको निखाल का यिला,asan-स ग्रीन चिली चॉप्त इसको हम 30 सेक ए युफिंद्स के लिए फ्राइ का लेगा बॉइल पोटाटो जिसको मैंने छोटे चोटे पीस में कात लिया है इसको हम थोड़ा सा फ्राइ कर लेंगे लो मीडियम खें में फोर 2 मिनिट्स चोटे रॉप रॉप लेंगे मिलाने के बाद मेंस में दे रही हूं साबू दाना मिला लेंगे मिलाने के पाद हम इसको जाधा देट तर नहीं पकाएंगे दो से तीन मिनित हम इसको پकाएंगे और तब तब तक साबूदाना विह में ट्रंस्लोशिंड न में अभनान वसंग को एड़ी अब्ग करेंगे तो एक्सके अब अल्विभी ऐिकषित शोHY अब रहीं तो ना गार्या रखा है लास्ट में हम इसमें एड कर रहें वान पोटी स्पून आम चूर पाउडर आप इसके जगह पे निम्बू का रज भी उसका सकते हैं मिला लेंगे इसको और हम लोग का ये साबू दाना की खिचरी बिलकुल रेडी हो गया है तो मैं गया इसको आफ कर रही हूँ और इसको हम स कर दिखाया है इस खिचरी को बहुत तरीके से हम लोग बना सकते हैं लेकिन आप इसको घर में जरूर चाहिए और मुझे कमेंस करके बताएए कि कैसे लगा है मेरा ये नया रेसिपी और फ्रेंच में प्रीज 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 मेरी क्यानल को सब्स्राइब कीजिए